Bhammu अब बहुत हो गया यार, इतना कि भी क्या दिखावा करना जितना आप कर रहे हैं। दरअसल सोशल मीडिया पर अपनी बड़ी बहू को लेकर चर्चाओं में आई bhammu फिर से चर्चाओं में आ रही है, जब से वो ज़्यादा ही अपनी छोटी बहू के साथ प्यार दिखा रही है। अब सास बहू का प्यार होना लाजमी है और दिखाना भी चाहिए, उसमें कोई बुराई नहीं, लेकिन जब घर में दो बहुएं होती है तो सास को थोड़ा संभल कर चलना चाहिए। लेकिन यहाँ पे bhammu थोड़ी बचकाना हरकत कर रही है, जिसकी वजह से उनकी बड़ी बहू के साथ रिश्ते में खटास आती जा रही है। सोशल मीडिया पर जो सैंडी है उनको काफ़ी कुछ सुनने के लिए मिल रहा है, जिसका मुख्य कारण सैंडी के साथ साथ bhammu भी है। दरअसल bhammu इतना ज़्यादा प्यार दिखाती है अपनी छोटी बहू को, जिसे देखकर लोग कंफर्टेबल नहीं रहते। लोगों को ये लगने लगा है कि ये ज़्यादा ओवर हो रहा है, जिस वजह से शायद Neetu भी इनसे दूर होती जा रही है, क्योंकि जिस तरीके से bhammu अपनी छोटी बहू पर प्यार दिखाती है और बड़ी बहू की जो बुराई उन्होंने की थी, उसके बाद में लोगों का जो है गुस्सा bhammu पर काफ़ी ज़्यादा टूट पड़ा था। हालांकि घर के अंदर बीच में क्या हुआ था ये अभी तक किसी को मालूम नहीं है, लेकिन जो भी घर वालों के द्वारा पता चली वो यही बात थी कि bhammu जो है वो Neetu से इसलिए नाराज़ रहती थी क्योंकि भ-, Neetu घर वालों को टाइम नहीं देती थी। वहीं दूसरी तरफ अगर बात करें सैंडी की, तो अभी तक शादी नहीं हुई, लेकिन फिर भी सैंडी का मोस्टली जो टाइम है वो घर वालों के साथ में यानी कि रावत फैमिली के साथ में बीत रहा है। इसका प्रमुख कारण है उनकी व्लॉगिंग और दूसरा कारण है कि कहीं ना कहीं ऐसा लोगों को लग रहा है कि जो सैंडी है वो चापलूसी कर रही है अपनी सास की, जिस वजह से सैंडी को काफ़ी ज़्यादा पसंद कर रही है bhammu और सैंडी की तारीफ़ करते हुए नहीं थक रही, जिसकी वजह से सैंडी लोगों के निशाने पर आ गई है और लोग उसको हेट कमेंट के साथ-साथ प्यारे कमेंट भी कर रहे हैं। लोगों का सैंडी के लिए मिक्स रिएक्शन निकल कर आ रहा है, जिसकी वजह से इनके घर के झगड़े बढ़ते जा रहे हैं। हालांकि लख-, Lakhan ने आकर भी इस चीज़ के लिए क्लियरिटी दी थी कि किसी भी चीज़ के लिए जो है सैंडी को गलत ठहराना गलत होगा, लेकिन जो अब घर के हालात दिख रहे हैं उसमें तो ऐसे लगता है कि सैंडी जो बहुत ज़्यादा अपनी सास के साथ इन्वॉल्व हो रही है, तो कहीं ना कहीं वो Neetu को नहीं आने दे रही है सैंडी जो है bhammu के पास में। हालांकि इतनी समझ bhammu में होनी चाहिए, जिसकी हम सब bhammu से काफ़ी ज़्यादा उम्मीद करते थे, क्योंकि bhammu ने, अ, जो है Neetu को भी प्यार दिखाने में कोई कमी नहीं छोड़ी थी, लेकिन अचानक से जब छोटी बहू आई है और ये सब हुआ है तो वो थोड़ा थोड़ा शॉकिंग लग रहा है, जिस वजह से लोग काफ़ी ज़्यादा इन्हें देखकर अनकंफर्टेबल फील कर रहे हैं। इसका जो इफ़ेक्ट है वो इनके व्लॉगिंग में भी आपको दिखाई पड़ रहा होगा, जहां पर एक तरफ Neetu और Lakhan की व्लॉगिंग दिन ब दिन अच्छी होती जा रही है, वहीं पर bhammu की व्लॉगिंग में सिर्फ और सिर्फ सैंडी मुख्य रूप से दिखाई देती है। bhammu से को थोड़ी सी समझदारी दिखानी चाहिए और दोनों बहुओं में फ़र्क न करते हुए एक बार दोनों को एक तरीके से देखे तो शायद ये रिश्ता सुधर सकता है, जिसमें इतनी ज़्यादा खटास आ चुकी है। हालांकि शादी से पहले ही जो bhammu ने जज कर लिया इतना ज़्यादा सैंडी को सिर्फ इस वजह से कि वो ज़्यादा टाइम अपनी फैमिली को यानी कि रावत फैमिली को दे रही है, वो भी गलत होगा, क्योंकि Neetu के पास अभी ज़्यादा काम है और सैंडी के पास उसके मुकाबले कुछ भी काम नहीं है। लेकिन फ्यूचर में जब सैंडी के पास Neetu जितना काम होगा तो देखना ये दिलचस्प होगा कि कितना सैंडी अपना टाइम दे पाती है और उसके बाद में जो सास जो बहू दोनों बहुओं में फ़र्क कर रही है वो इस चीज़ पर किस तरीके से रिएक्ट करेगी। हालांकि हम इन दोनों में इस चीज़ में किसी एक की गलती नहीं निकाल सकते, लेकिन फिर भी यहाँ पर अब जो हो रहा है इतना कुछ होने के बाद भी जो bhammu की जो हरकतें हैं वो थोड़ी बच्चों वाली लग रही है। bhammu को शायद थोड़ी समझदारी से काम लेना चाहिए और अपनी दोनों बहुओं में अब फ़र्क ना करते हुए दोनों को एक साथ लेके चलेंगे तो शायद रावत फैमिली की जो बॉन्डिंग दिखाई देती है वो रियल में बन जाएगी।